बिस्मिल्लाह। आज हम जिद्दन और ऐदन के बारे में पढ़ेंगे कि जिद्दन का यूज़ कैसे करते हैं। जिद्दन मीन्स बहुत, ऐदन इसका यूज़ कैसे करते हैं। ऐदन मीन्स भी, जो लिखा हुआ है। ऐदन ऐदन मीन्स भी। हादा जमीलुन, यह खूबसूरत है। वज़ालिका ऐदन जमीलुन, और वो भी खूबसूरत है। अगर आपके पास दो शख्स खड़ा हो, एक नज़दीक हो, एक दूर हो, और दोनों के बारे में आपको बताना है खूबसूरत है, तो अरबी में कैसे कहेंगे? हादा जमीलुन, यह खूबसूरत है। वज़ालिका ऐदन जमीलुन, और वो भी खूबसूरत है। जिद्दन, जिद्दन मीन्स बहुत। हादा कबीरुन, यह बड़ा है, लेकिन आपको कहना है यह बहुत बड़ा है, तो कैसे कहेंगे? हादा कबीरुन जिद्दन, यह बहुत बड़ा है। ऐदन, ऐदन मीन्स also English में। हादा जमीलुन, यह खूबसूरत है। This is beautiful. वज़ालिका ऐदन जमीलुन, और वो भी खूबसूरत है इंग्लिश में। And that is also beautiful. जिद्दन means very English में। हादा कबीरुन, यह बड़ा है। This is big. हादा कबीरुन जिद्दन, यह बहुत बड़ा है इंग्लिश में। This is very big. यहाँ पे गुफ्तगू मैंने तैयार की है, आप भी तैयार कर सकते हैं पिछले लेसन से समझकर। मन हाज़िही, यह कौन है? हाज़िही लड़की मुअन्नस के लिए है, तो हाज़िही इसका मतलब है कि हम किसी लड़की के बारे में पूछ रहे हैं। मन हाज़िही, यह कौन है? हाज़िही उख्तुल मुहंदिसी, यह इंजीनियर की बहन है। अगर आपको दूसरा बताना है तो आप दूसरा बता सकते हैं, कुछ भी जवाब हो सकता है। मैंने आ, हमने जवाब दिया हाज़िही उख्तुल मुहंदिसी, यह इंजीनियर की बहन है। आहिया ऐदन मुहंदिसतुन, ऐदन का इस्तेमाल करते हुए मैंने कहा क्या वो भी इंजीनियर है? कौन? वो मुहंदिस की बहन, इंजीनियर की बहन, क्या वो भी इंजीनियर है? ला, हमको नहीं में जवाब देना है तो कैसे बोलेंगे? ला, नहीं। हिया तबीबतुन, वह लेडी डॉक्टर है। अगर हाँ में जवाब देना होता तो कैसे कहते? नअम हिया मुहंदिसतुन।